राश्टरवादी कॉंग्रिस देने ते कदिर मोलाना एंटी जिल्याथ होता से ले लॉक्डाउं लफ लेगो दिरूर के लाविए हमने हमारे पूरे कार्यकरताओं को साथ में बैठके हमने मशुरा किया कि वह ये लॉक्डाउन कोरोना का परियाई भाग नहीं है इस से पहले छे मैंने हमने लॉक्डाउन में काम किये लोगों के सब मसाइल हमको देखने के लिए सामने आए जो परिशानिया लॉक्डाउन के अंदर में हुई हमने खुद बजाबते रोड पे खड़े रहके लोगों के हालात को देखा यारंगबाज शेहर में एक बड़ा तफका गुर्बत से जूज रहा है पहले तो नोटबंदी की मार उसके बाद फिर ये लॉक्डाउन छोटे मोटे कारोबार करने वालों की जो दशा जो विवस्ता हो जाती है वो नाखाबिले बरदाश होती है और वो मुश्किल ऐसी घड़ी है कि हम उसको बरदाश नहीं कर सकते ऐसे हालात है तो मैं आज कलेक्टर साब को फोन पर बात किया हो सुबो का टाइम मैंने उनका लिया हो और मैं जो बात आप से कह रहा हूँ वही बात उनको भी जाके कहने वाला हूँ इसलिए मैं लोगों से ये अपील करता हूँ कि मास का इस्तिमाल करे मस्जितों में नमास के लिए मास का इस्तिमाल करे जो लोग मंदीरों में जाते वो मास का इस्तिमाल करे जो जहां गर्दी का इलाखा है या हुजूम होता है खास करके सोशल डिस्टेजिन और मास का इस्तमाल हम करें पूरे हिंदुस्तान में अनेक स्टेटों को तुम देखो मैं अभी उत्तर परदेश गया महरास बिहार गया दिल्ली गया सब स्टेट के अंदर में मामला चल रहे लेकिन हमारे पास नमबर अफ अकड़े जादा आ रहे है उसमें औरंगबाद की हालात मराट वाड़े की हालात खराब है मैं इसको मानता हूँ लेकिन लागडाउन इसका रास्ता नहीं है कंप्लीट लागडाउन इसका रास्ता नहीं है हमने हफ़ते में दो दिन रखा था, इसमें भी कोई परिशानी नहीं है, संडे का दिन तो छुटी का होता है, और एक दिन निकल जाता है, यह मुनासिब था